गुड मॉर्निंग सबको। एक बार आवाज़ चेक कर लोगे। हाँ, इससे जस्ट पहले की class में क्या है ना, एक मिनट हम बोलते रह गए और किसी तक आवाज़ ही नहीं गई क्योंकि माइक्रोफोन ऑन नहीं था। चलिए ऑडियो क्लियर है तो class शुरू करते हैं। देखो सिंटेक्स एनालिसिस जब भी करेंगे ना तो एडिटोरियल के वक्त में क्या है कि जो लिमिटेड है उतने पे ही फोकस करना। रीडिंग के वक्त में क्या है कि एडिशनल क्वेश्चन पूछोगे तो चल जाता है क्योंकि हमारे पास यहाँ पे स्कोप होता है। ये पर्पस इसका है कि सिंटेक्स एनालिसिस हमारा सही हो जाए, और दूसरा क्या है कि थोड़ा वोकैब, क्योंकि लिटरेचर के शब्द अलग होते हैं, एडिटोरियल के शब्द क्या होते हैं अलग होते हैं। ये दोनों के लेकर के क्या है थोड़ी क्लैरिटी होनी चाहिए मन में। गुड मॉर्निंग रंजन, तो इसलिए पूछते हैं। तो यहाँ पे आप पूछ सकते हो सवाल। हाँ, और शेयर तो किया ही करो, थोड़ा बहुत शेयर करो। क्या है कि मतलब लाख में नहीं <laughs> बट हज़ार में सब्सक्राइबर बढ़े तो अच्छा लगता है। कुछ एक हज़ार और हुआ, अभी तो दो हज़ार भी हम लोग नहीं पहुँचे हैं, बट स्टिल हम खुश हैं। मतलब ऐसा नहीं कि हम बहुत दुखी हैं, सवेरे उठते हैं तो हम रोते हुए उठते हैं। चलिए तो class शुरू करते हैं। एक मिनट और वेट कर लेते हैं कुछ लोग और, क्योंकि नॉर्मली अटेंडेंस क्या रहती है, ठीक रहती है, अच्छी हाई रहती है यहाँ पे। चलिए सबको गुड मॉर्निंग। आज रोशन को लगता है दो बार डांट पड़ा हमसे। हाँ, लाइक करने में भी शर्माते हैं लोग, बट कोई बात नहीं, शर्माने दो, ठीक है। आज रोशन को हमसे दो बार डांट पड़ी है, बट कोई बात नहीं है। चलिए ऑल यहाँ पे है, ऑल एडजेक्टिव और प्रोनाउन दोनों होते हैं। यहाँ पे जो ऑल है वो प्रोनाउन वाला है बच्चा, कौन वाला है? प्रोनाउन वाला है। गुड मॉर्निंग सबको। तो यहाँ पे जो ऑल है वह प्रोनाउन है। दैट भी आपका क्या है? प्रोनाउन है। इज है आपका, हाँ ऑल प्रोनाउन है, क्यों है बता देते हैं।
है, ये तो क्लियर हो गया कि डिटरमाइनर, प्रोनाउन, एडवर्ब तीनों है। डिटरमाइनर यानी एडजेक्टिव, जब भी डिटरमाइनर लिखा रहेगा तो हम क्या है सारे डिटरमाइनर्स क्या अलग अलग एडजेक्टिव के कैटेगरीज में पढ़ाते हैं। जैसे ऑल तुम लोगों को हमने पढ़ाया था इसमें क्वांटिटेटिव एडजेक्टिव में, प्रोनाउन के रूप में ऑल की देखोगे meaning all that I had है ना, followed by a relative clause, अधिकतर बार रिलेटिव क्लॉज आता है नहीं, दैट वेट इसके साथ क्या लगा हुआ रहता है, ऑल दैट है, कई बार बिना दैट के भी आता है, लेकिन यहाँ पे दैट लगा हुआ है, इसी से हम पकड़ लिए, हमारे मन में कहीं ना कहीं था याद, रीडिंग से ही याद रहता है, कभी ना कभी हमने पढ़ा होगा तो हमारे मन में था कि वो तो प्रोनाउन के सेंस में यूज़ होता है। आप भी धीरे धीरे रीडिंग करोगे ना समझ में। मोहन को ऑडियो नहीं आ रही है, किसी और का ऑडियो का इशू है क्या? मोहन बोल रहा ऑडियो नहीं आ रही है। गुड मॉर्निंग निक्की, देख लोगे तो, क्योंकि हम लोग तो तब से class ले रहे हैं तो आइडिया नहीं लगा। ऑडियो तो सही है सबका। चलो ये तो फिर हमें पता चला कि अभी इस सेशन में भी दो मिनट मिस हो गया ऑडियो। देख लोगे मोहन, तुम्हारा कुछ इशू होगा, ऑडियो सही है। चलो तो क्लियर हो गया ना कि ऑल प्रोनाउन क्यों है। ऑडियो नहीं आ रहा है, तुम वॉल्यूम कहीं देखो। अब इसमें हम क्या कर सकते हैं, अब इसमें हम क्या कर सकते हैं, ठीक है, इसमें हम कुछ भी नहीं कर सकते ना। चलो आगे देखा जाए। लेफ्ट यहाँ पे वर्ब का तीसरा रूप है, लीव का पार्टिसिपल फॉर्म है, बी के साथ भी थ्री आया है। ऑफ प्रीपोजिशन है। व्हाट, देखो व्हाट भी क्या है ना, एक वास्ट है, मतलब व्हाट का भी प्रयोग क्या है काफ़ी जगहों पे हम लोग यूज़ करते हैं। तो व्हाट का प्रयोग हम लोग रिलेटिव प्रोनाउन के रूप में भी करते हैं। तो यहाँ पे व्हाट आपका क्या है, रिलेटिव प्रोनाउन के रूप में यूज़ हुआ है।
मदर्स फैमिली, तो ये पहला नाउन है, यह दूसरा नाउन है, और इनको जोड़ने के लिए हमने क्या है पॉजिटिव एपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग किया है। ओन्ड वर्ब का दूसरा रूप इज आपका क्या है, मेन वर्ब है यहाँ पे। इज मेन वर्ब किसके लिए बताओगे, इज किसके लिए आ रहा है बताओगे? इज है ना ऑक्सिलरी या फिर मेन वर्ब जो भी है, तो सिंगुलर कोई टर्म होगा जिसके लिए इज आएगा, तो आपको बताना है कि आ किसके लिए रहा है। चलो यहाँ तक है, मिटा देते हैं, हम समझा देते हैं। इसलिए मिटाना ज़रूरी है ना, क्योंकि हमको एक तीर खींचना पड़ेगा इसके लिए। और फैयाज का आंसर सही है, ऑल। ऐसे पूरा सिंटेक्स भी तुम ऐसे कर सकते हो कि, लेकिन ऑल से क्या डायरेक्ट रिलेटेड कर सकते हो, डायरेक्ट कि मतलब ऑल दैट इज लेफ्ट, मतलब हमारे माता पिता, मतलब हमारे माँ के फैमिली जो भी चीज़ें ओन करती थी उसमें से जो बचा है वह है आवर ओन हाउस। तो ऐसे कह सकते हैं all that is left is our own house. अब देखो क्या है कि तुम लोगों को अगर चेक करना है कि तुमने जो एनालिसिस की वो सही है या गलत है, तो हमने जो बोला है उसको पढ़ के देखो। All that is left is our own house, तुमको लगे कि हाँ सर ये तो सही है। जिसने फैमिली लिखा वो पढ़े, family is our own house, कैसा लग रहा है। जिसका कहना है what, what is our own house, वो पढ़ के देखो, अपने आप पता चल जाएगा। All that is left is our own house, अब जो एकमात्र चीज़ बची है वह है हमारा अपना घर। तो ऑल दैट इज लेफ्ट के साथ देखो रिलेट हो रहा है। तो आपने जो जो आंसर किया है उसके साथ उसको जोड़ के देखो। जैसे किसी ने वाट बोला है तो उसको पढ़ने पे बनेगा what is our family, sorry what is our own house, family is our own house. लेकिन हमने बोला है ऑल दैट इज लेफ्ट, तो उसको पढ़ के देखो all that is left is our own house, और जो एकमात्र चीज़ बची है वो है हमारा अपना घर। तो ये सही है। आई होप मृत्युंजय समझ में आया होगा कि क्या बोल रहे हैं, नहीं समझ में आया होगा तो फिर से पूछो।
तो ये तरीका होता है रिलेट करने का। आर ओन हाउस, तो हाउस क्या हो गया तुम्हारा, नाउन हो गया, ओन आपका एडजेक्टिव हो गया और आर आपका एडजेक्टिव हो गया, पॉजिटिव एडजेक्टिव कहते हैं आर को। आर को क्या कहते हैं, पॉजिटिव एडजेक्टिव कहते हैं, ठीक है। ओन यहाँ पे एडजेक्टिव है। किरिन कॉटेज, चलो किरिन कॉटेज जो लिखा हुआ है बच्चा, ये किस चीज़ का एग्जाम्पल है बताओ। class रहती तो मज़ा आ जाता, कोई मेरी class नहीं की हो ना, हम class में है ना, खड़ा करवा देते हैं बच्चों को अगर आंसर नहीं करते हैं तो। चलो बताओ किरिन हाउस किस चीज़ का एग्जाम्पल है। हम्म, अक्षय का आंसर सही है, नाउन इन अपोजिशन। शुभम का भी सही है आंसर। किरिन हाउस किस चीज़ का एग्जाम्पल है, नाउन इन अपोजिशन का। हम लोग क्या करते हैं, एक नाउन का जिक्र करते हैं फिर उसको एक्सप्लेन करते हैं। तो हमारा अपना घर, हमारा अपना घर कौन सा है, किरिन कॉटेज, इसलिए उसको क्या किया है हमने, कॉमा से सेपरेट किया है। आप पीछे देखिएगा हम कई बार इसका जिक्र कर चुके हैं, इसे कहते हैं noun in apposition. And a farm, and conjunction है, दो नाउन को जोड़ेगा, किरिन कॉटेज मतलब ओन हाउस और दूसरा हो गया फार्म, फार्म काउंटेबल नाउन है, आर्टिकल ए लगा। अ लिटिल वे ऑफ, अब देखोगे ये थोड़ा क्या है ना, हल्का सा कॉम्प्लिकेटेड लगा होगा तुम लोग को पार्सिंग करने में, जिसने भी करके रखी होगी पार्सिंग उसको क्या है थोड़ा ऑड लगा होगा कि भाई ये क्या है, पार्सिंग करने में थोड़ा सा ऑड लगा होगा, लेकिन अगर आप थोड़ा सा ध्यान दोगे ना तो आपको दिक्कत नहीं होती। कैसे नहीं होती देखो, ऑफ से शुरू करोगे आखिर से, हमेशा जब भी पार्सिंग करोगे ना अगर दिक्कत हो तो आखिर से शुरू करो। किससे शुरू करो, आखिर से, तो तुमको क्या होगी, आसानी होगी। तो ऑफ से शुरू करोगे तो ये प्रीपोजिशन है। तो अब सोच करके देखो कि कौन सा पार्ट्स ऑफ स्पीच है जो प्रीपोजिशन के लिए यूज कर सकते हैं। एडवर्ब, और एडवर्ब को कौन क्वालिफाई कर सकता है, एडवर्ब। तो a little way off and Kirrin Island, and conjunction और किरिन आइलैंड आपका क्या है, नाउन है। अब इसको जब पढ़ाएंगे ना तो क्लियर हो जाएगा। अब नहीं, इसको समझा ही देते हैं, इसलिए समझा देते हैं ना क्योंकि फिर हम मिटा देंगे ना, पढ़ा आगे का पार्सिंग करेंगे तो इसको पहले समझा देते हैं। तो देखोगे पहले तो हम जो बोल रहे हैं वो सही है ये चेक कर लेना है कि वे एडवर्ब होता है, ऑफ प्रीपोजिशन होता है, और लिटिल क्या होता है, एडवर्ब होता है। और लिटिल का मतलब क्या हो गया, आ, बहुत कम या ठीक ठाक। रिप्लाई करोगे, बहुत कम या ठीक ठाक। हाँ रॉन्ग होना था इसलिए तो हम बता रहे हैं, रॉन्ग होता है। चलो बताओ, ठीक ठाक मतलब कम दूरी नहीं है, थोड़ा ज़्यादा दूरी होगी तब अ लिटिल का प्रयोग करेंगे। अब बहुत कम दूरी होती तो हम लोग सिर्फ क्या लिटिल का प्रयोग करते हैं। चलो तो पहले वे एडवर्ब होता है देख लोगे, वे एडवर्ब के रूप में यूज होता है वो देख लोगे। नाउन एडवर्ब दोनों एडवर्ब खोज लोगे। वेरी फार या लार्ज अमाउंट किसके साथ प्रयोग करेंगे इसको, प्रीपोजिशन के साथ या एडवर्ब के साथ। तो यहाँ प्रीपोजिशन के साथ आया है ना, ऑफ के साथ, कोई दिक्कत समझ में आ गया होगा कि यूज्ड विथ अ प्रीपोजिशन, ये एडवर्ब है वे, तो यहाँ ऑफ के साथ आया है। और लिटिल भी एडवर्ब होता है वो भी चेक कर देते हैं तुम लोगों को ताकि आइडिया लग जाए। ऐसे क्या है ना कि ऐसे अगर रीडिंग नहीं करोगे ना तो ये शब्द कभी फंसेगा ही नहीं, और फंसेगा ही नहीं तो सीखोगे भी नहीं। फंसता है, डाउट होता है तभी ना आदमी। तो देखो लिटिल एडवर्ब भी है, अ लिटिल थोड़ा सा, ठीक है, मतलब बिल्कुल कम नहीं, मतलब बहुत ज़्यादा नहीं, नॉट मच, बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा, लेकिन बहुत कम भी नहीं। तो मीनिंग क्या होती है समझा देते हैं, मीनिंग समझा देते हैं पूरा यहाँ तक, और फिर आगे का पार्सिंग करके फिर उसकी मीनिंग एक साथ बता देंगे, क्योंकि यहाँ तक इतना डिस्कशन हुआ है तो मीनिंग बता देंगे ना तो थोड़ा क्लैरिटी आ जाएगा कि मतलब क्या क्या रहा है। तो ये कह रहा है, जॉर्ज का कहना है कि all that is left of what my mother's family owned, तो जितनी भी चीज़ें हमारी मम्मी के परिवार ओन करते थे, यानी जिसके वो मालिक थे, उसमें से जो कुछ बचा है वह है हमारा अपना घर किरिन कॉटेज और एक खेत अ लिटिल वे ऑफ, यहाँ से थोड़ा ज़्यादा दूरी पे है, वे ऑफ का मतलब क्या है, थोड़ा ज़्यादा दूरी पे है, मतलब पास में नहीं है, एंड किरिन आइलैंड, और किरिन आइलैंड। यह बात किसने कही, जॉर्ज ने। यानी हमारी मम्मी की फैमिली जो जो चीज़ें ओन करती थी, जिन जिन चीज़ों के वो मालिक थे, उनमें से सिर्फ कुछ ही चीज़ें बची हैं, और वो चीज़ें क्या है, हमारा अपना घर, और घर का नाम क्या है, किरिन कॉटेज, एक फार्म जो थोड़ा क्या है दूर है यहाँ से, और किरिन आइलैंड। यह बात कही जॉर्ज ने या जॉर्जिना ने। तो समझ में आया होगा ये वाला पॉइंट। चलिए आगे देखते हैं।
तुम लोगों को अगर अपनी इंग्लिश इंप्रूव करनी है तो हर वीडियो के एंड में कमेंट किया करो जब वीडियो खत्म हो जाती है, और कमेंट करने के बाद दोबारा उसको पढ़ोगे तो अपने आप सिंटेक्स एनालिसिस हो जाएगा। ठीक है कि आपने कहाँ पे गलती की है कि एडवर्ब के पहले नाउन लिख दिया है, नाउन के बाद प्रोनाउन लिख दिया है, वो सब दिखेगा। मदर सेज, मदर सब्जेक्ट हो गया आपका, मदर यहाँ पे आपका क्या हो गया, सब्जेक्ट हो गया। सेज वर्ब का पांचवा रूप, व्हेन एडवर्ब है, टाइम के लिए यूज हो रहा है, व्हेन कंजंक्शन भी है, लेकिन यहाँ पे व्हेन को क्या है हम लोग यूज़ करें एडवर्ब के तौर पे, कंजंक्शन के तौर पे नहीं यूज़ हो रहा। I am grown up, subject हो गया I am आपका हो गया मेन वर्ब, ग्रोन अप आप एडजेक्टिव भी कह सकते हो, ग्रोन अप क्या है एडजेक्टिव की तरह भी हम लोग यूज़ करते हैं। ग्रोन अप का मतलब होता है जो बड़ा हो चुका हो, ठीक है। तो ग्रोन अप को आप कैसे यूज़ करते हैं, एडजेक्टिव की तरह यूज़ करते हैं। तो ग्रोन अप यहाँ पे क्या एडजेक्टिव, क्योंकि आपको पता है ना कि बी वर्ब को जब मेन वर्ब की तरह यूज़ करते हैं तो उसके साथ एडजेक्टिव आता है या फिर नाउन आता है। तो एक बार ऐसे बता देते हैं, तुम लोग को थोड़ा डाउट होगा, जब भी कोई नया शब्द आता है ना तो डाउट होना क्या है एकदम नेचुरल है। तो ग्रोन अप एडजेक्टिव की तरह भी इस्तेमाल होता है। ग्रोन अप का मतलब होता है बड़ा आदमी, देखो ग्रोन अप है ना adjective. Mentally and physically an adult, जो क्या है मेंटली या फिजिकली एडल्ट हो जाए। तो जब मैं बड़ी हो जाऊंगी, दीपमाला को समझ में नहीं आता कि क्या कमेंट करें। <laughs> अच्छा कोई बात नहीं बच्चा, कमेंट कर सकते हो कि वीडियो कैसा लगा, फ़ायदा हो रहा है नुकसान हो रहा है और कुछ नहीं। इट विल बी माइन, तो इट हो जाएगा आपका प्रोनाउन। यहाँ किसके लिए आ रहा है, ये टोटल जो प्रॉपर्टी है उसके लिए आ रहा है इट विल बी माइन, तो विल आपका क्या हो जाएगा, ऑक्सिलरी वर्ब, मॉडल ऑक्सिलरी है यहाँ पे। बी आपका क्या है, यहाँ पे आप यूज़ कर रहे हैं वर्ब का पहला रूप है, और माइन क्या है आपका एडजेक्टिव की तरह यूज़ हो रहा है। लेकिन क्योंकि यहाँ अकेला आ रहा है वाक्य के अंत में, तो हम इसको क्या कहेंगे, प्रोनाउन कहेंगे, पॉजिटिव प्रोनाउन। तो माई होता है आपका पॉजिटिव एडजेक्टिव और माइन होता है आपका पॉजिटिव प्रोनाउन।
क्या पता मोहन को आवाज़ आनी शुरू हुई या नहीं हुई। She says, she says, subject हो गया she, says verb का पांचवा रूप, she doesn't want it now, she subject हो गया फिर आपका, doesn't auxiliary verb plus not आपका एडवर्ब है, वांट वर्ब का पहला रूप, इट हो गया प्रोनाउन और नाउ हो गया आपका एडवर्ब। चलो अब आवाज़ आ रही है मोहन को। कुछ हो जाता है कई बार वॉल्यूम टैप टू अनम्यूट करके ऑप्शन आता है, कई बार हमसे भी मिस हो जाता है, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है, कई बार हम लोगों से भी मिस हो जाता है और बहुत बड़ी बात नहीं है। चलो ये आइदर कौन कौन सही मारा था, ये आइदर कौन कौन सही मारा था बताओ। एडवर्ब होगा, आइदर यहाँ पे क्या होगा, एडवर्ब होगा। नेगेटिव टर्म के बाद इसका प्रयोग किया जाता है। हाँ, डिक्शनरी का यूज़ किया करो। देखो आप तुम लोग में से जो भी बच्चा है जो कुछ दिन से जुड़ा हुआ है, तुम लोग ये फेस करोगे या फिर ये रियलाइज़ करोगे कि अब तुम लोगों का क्या होगा ना, कमांड आ रहा होगा धीरे धीरे। मतलब ऐसा नहीं कि Doubts आने पे क्या तुम लोग जल बिन मछली की तरह तड़पते होगे। थोड़ा डिक्शनरी का यूज़ करके पार्सिंग करके क्या है, अब हमें लगता है कि काफ़ी सारे Doubts तुम लोग क्या है आ, मतलब खुद से क्लियर कर लेते हो। मतलब हम सही कह रहे हैं या गलत, ये बताओ। पहले से स्थिति सुधरी है या नहीं, कि अभी भी जल बिन मछली की तरह फड़फड़ाने लगते हो, थोड़ा डाउट होता है तो, या फिर खुद से रियलाइज़ करने में सक्षम हुए हो थोड़े बहुत। जिनका भी दस बीस सेशन से ज़्यादा हो चुका है उनसे पूछ रहे हैं। एक होता है ना कि नहीं समझ में आया, उसके बाद क्या आदमी परेशान हो रहा है कि भाग रहे हैं किसी पोर्टल पे, Telegram चैनल पे। कंट्रोल होना चाहिए। पता है इंग्लिश में लोग कंट्रोल नहीं फील करते हैं, मतलब उनको कंट्रोल नहीं लगता है कि हाँ हम समझ रहे हैं, मतलब उनका काम चलता है। ठीक है, थोड़ा कंट्रोल होगा ना तो आपको कॉन्फिडेंस आएगा, तभी आप दूसरे विषय पे समय दे पाइएगा। चलो आगे देखेंगे। हाँ, तो इस तरह से है ना, थोड़ा बहुत कंट्रोल होने पे क्या है, आदमी क्या है खुद को एक तरह से समझा पाता है कि चलो अब हम क्या है कुछ आगे बढ़ रहे हैं, कुछ तो ग्रोथ हुई है। चलिए आगे देखिएगा। अगला शब्द जो है आपका शॉर्ट है, नाउन की तरह यूज हुआ है, ऑफ का प्रयोग करके दो नाउन के।
हाँ Doubts आएंगे बट क्या होना चाहिए, कंट्रोल होना चाहिए कि हम खुद से अब उसको दूर कर सकते हैं। तो she is, she आपका सब्जेक्ट हो गया, इज आपका यहाँ पे मेन वर्ब हो गया, मेन वर्ब है तो बाद में नाउन होगा, और अगर इज आपका ऑक्सिलरी वर्ब होगा, बी वर्ब का कोई भी रूप, तो भी फोर या फिर भी थ्री आएगा। रुक जाओ, चलो यहाँ पे इज नहीं है, हैज है। जैसे ही आगे जाओगे तो आपको क्या है पता चल जाएगा कि यह क्या है, हैज है। ठीक है, हम भी क्या है ना, क्योंकि हम भी तो पहले से पढ़ के नहीं रखते हैं ना, आपके सामने ही हम पढ़ते हैं, तो पता चल जाता है कि हाँ भाई यहाँ पे अलग टर्म है। देखो हैज़ है, she has given it to me, और यहाँ पे शॉर्ट ऑफ जो है वो एक फ्रेज हो जाएगा आपका। शॉर्ट ऑफ क्या हो जाएगा, फ्रेज, जिसका मतलब होता है कुछ हद तक या एक तरह से। तो तुम लोग में से जो भी बच्चे हो ना, कॉपी पे लिख करके पार्सिंग करके भेजते हो ना, वो कॉपी रखोगे और जब इस तरह का कुछ स्पेशल मीनिंग आएगी तो उसको क्या करोगे, लिख लोगे। ठीक है, तो शी है शॉर्ट ऑफ, तो यहाँ पे फ्रेज है और एडवर्बियल फ्रेज है, एडवर्ब का यहाँ काम कर रहा है, देख लोगे, क्योंकि इधर ऑक्सिलरी वर्ब है हैज और दाहिनी तरफ में मेन वर्ब है गिवन, तो एडवर्बियल का काम कर रहा है। ठीक है, मिटा रहे हैं इसको बच्चा। गिवन हो गया आपका वर्ब का तीसरा रूप, इट हो गया प्रोनाउन, टू हो गया आपका प्रीपोजिशन और मी हो गया आपका ऑब्जेक्ट। इट हो गया तुम्हारा सब्जेक्ट, बिलोंग्स हो गया वर्ब का पांचवा रूप, टू हो गया प्रीपोजिशन, मी हो गया ऑब्जेक्ट, क्योंकि प्रीपोजिशन के साथ जब भी हम लोग नाउन यूज़ करते हैं तो ऑब्जेक्टिव केस का यूज़ करते हैं। डिक्शनरी अपडेट करने को बोलेगा, अपडेट मत करना क्योंकि उसको हमने परचेज किया, आपने नहीं। आप जैसे ही अपडेट कीजिएगा वैसे ही आपका भाग जाएगा, तो उसको नहीं अपडेट करना है। कोई दिक्कत? वो बोलेगा ही अपडेट करने को, लेकिन डिक्शनरी में अपडेट क्या होता है? सारा शब्द अगर मिल ही रहा है तो क्या छूट रहा है? कुछ भी नहीं छूट रहा है। She says she doesn't want, हाँ ठीक, it is my own property, it आपका क्या हो गया प्रोनाउन, उसके बाद इज है आपका मेन वर्ब की तरह यूज हुआ है, my own private, तो माई आपका क्या हो गया एडजेक्टिव हो गया, ओन भी क्या हो गया आपका एडजेक्टिव हो गया, प्राइवेट भी आपका क्या हो गया एडजेक्टिव हो गया, और आइलैंड आपका क्या हो गया नाउन। एंड आपका कंजंक्शन हो गया, आई आपका सब्जेक्ट हो गया, don't auxiliary verb do plus adverb है आपका नॉट, लेट हो गया वर्ब का पहला रूप, एनीवन हो गया आपका प्रोनाउन, गो वर्ब का पहला रूप, देयर आपका एडवर्ब है, अनलेस आपका कंजंक्शन है, दे सब्जेक्ट, गेट वर्ब का पहला रूप, माई हो गया आपका एडजेक्टिव और परमिशन हो गया आपका नाउन। चलिए अब मिटा देते हैं और इतना पढ़ा देते हैं। आज का बहुत ही फ्रूटफुल था, आज पार्सिंग में बहुत सारे नए एलिमेंट्स थे। तो देखो ये रैंडम होता है, तुम लोग कई बार सवाल पूछने लगते हो ना तो रैंडम है, कोई ऐसा टर्म है जो तुमको नहीं आता है तो हमने जानबूझ के नहीं छोड़ा। आज का जो डेजिग्नेटेड पैराग्राफ था किस्मत से उसमें नहीं आया, या अखबार में हमने जो पहली दो लाइनें पढ़ी उसमें नहीं आया, बट वो कभी ना कभी रिपीट होगा, इसलिए क्या है बीच में नहीं डिस्टर्ब करना है। मदर सेज, माँ का कहना है, when I am grown up, कि जब मैं बड़ी हो जाऊंगी, इट विल बी माइन, यह मेरा हो जाएगा। She says she doesn't want it now, उनका कहना है कि उन्हें अभी यह नहीं चाहिए, आइदर मतलब उनको भी नहीं पसंद है, उनको भी इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। So she has sort of given it to me, तो एक तरह से कहो कि एक तरह उसने क्या है, माँ ने मुझे यह आइलैंड सौंप दिया है। एडवर्ब और प्रोनाउन में कंफ्यूज हो तुम तो class करते हो ना सौरभ, वो डाउट दूर हो जाएगा, जो टॉपिक पढ़ा देंगे उसका डाउट दूर हो जाएगा। बट यहाँ पे जब भी कोई शब्द हो जो आपको डाउट हो कि हमने बोला था एडवर्ब, सर ने बोल दिया प्रोनाउन, वो पूछ लिया करो। इट बिलोंग्स टू मी, तो यह हम इसके मालिक हैं। It is my own private island, ये मेरा अपना प्राइवेट आइलैंड है। And I don't let anyone go there unless they get my permission, और मैं किसी को वहाँ तब तक नहीं जाने देती हूँ जब तक वो मेरी परमिशन नहीं ले लेते हैं। आगे, the three children stared at her. हाँ क्यों नहीं आ सकता है, टॉल डार्क एंड हैंडसम बोलते हैं ना, टॉल डार्क एंड हैंडसम, तो माई पॉजिटिव है, माई तो आपका पॉजिटिव है ना, तो माई के बाद नाउन चाहिए, तो नाउन है आपका आइलैंड, और आइलैंड के लिए दो एडजेक्टिव है, ओन और प्राइवेट। माई क्या है आपका पॉजिटिव एडजेक्टिव है, नॉर्मल एडजेक्टिव नहीं, वो पॉजिटिव एडजेक्टिव है, उसके बाद नाउन चाहिए, तो आप एडजेक्टिव के साथ जितने चाहें, मतलब नाउन के साथ जितने चाहे उतने एडजेक्टिव आप यूज़ कर सकते हैं। और करो ना, प्राइवेट आइलैंड को कंपाउंड नाउन मान लो कि भाई प्राइवेट आइलैंड क्या है, दो शब्दों से मिलके बना एक नाउन है।
जैसे माई वॉशिंग मशीन है तो माई वॉशिंग मशीन में my adjective, washing adjective, machine noun, या फिर बोल दोगे कि सर माई पॉजिटिव एडजेक्टिव है और वॉशिंग मशीन क्या है, कंपाउंड नाउन है, तो भी चल जाएगा। The three children stared at her, तीनों बच्चों ने इसे घूर के देखा। They believed every word George said, उनको जॉर्ज की कही गई एक एक बात पे भरोसा था। फॉर, यहाँ पे फॉर की मीनिंग है क्योंकि, कंजंक्शन है। फॉर की मीनिंग क्या है, क्योंकि। It was quite plain that the girl was speaking the truth, क्योंकि यह बात स्पष्ट थी कि वह जो लड़की है वह सच बोल रही है। फैंसी, कल्पना कीजिए, फैंसी वर्ब है जिसकी मीनिंग होती है कल्पना कीजिए। Having an island of your very own, कि आपका खुद का एक आइलैंड है। They thought she was very lucky indeed, उन्होंने सोचा कि वह बहुत लकी है। चलिए कल का टास्क दे देते हैं पार्सिंग का, कल का भी लंबा चौड़ा रखते हैं टास्क, ओ से लेकर के हेवन तक, ठीक है। दो मिनट का ब्रेक, दो मिनट के बाद क्लोज टेस्ट के class में मिलते हैं। थैंक यू। आओ सब कोई।